Hello everyone, welcome to Topper Brains. आज हम लोग chapter 12 the Pied Piper of Hamelin from class 5 new images next का हम लोग आज स्टडी करेंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है और बहुत फेमस स्टोरी भी है ये। और इस पोए ये जो है एक्चुअली ये जो स्टोरी है ये पोएम में दिया गया है। इसका जो बेस स्टोरी है रॉबर्ट ब्राउनिंग द्वारा, इनके राइटर है रॉबर्ट ब्राउनिंग। जो जो इसका एक्चुअल वर्जन है वो पोएम में आता है, ठीक है। लेकिन आपके ये जो बुक में यहाँ पे है, हम लोग जो पढ़ने वाले हैं, ये पोएम में नहीं है, ना ही ये स्टोरी में है। काफ़ी स्टोरीज उस पोएम के ऊपर में बन चुके हैं, शॉर्ट स्टोरीज, लेकिन ये स्टोरीज में भी नहीं है, स्टोरी में भी नहीं है और पोएम में भी नहीं है। ये जो है ये एक एक्ट में है, एक्ट प्ले किया गया है, मतलब इसको एक नाटक की तरह प्ले किया गया है स्टेज के ऊपर में, ठीक है। तो एक्ट करके तीन एक्ट इसमें दिखाया गया है, act 1, act 2, act 3 करके। The pied piper, pied piper का मतलब होता है बांसुरी वाला, ठीक है, बांसुरी वाला, Pied Piper of Hamelin. Hamelin एक शहर का नाम है, एक सिटी है, ठीक है। तो ये एक नाटक स्टार्ट होता है और नाटक जब होता है तो हम लोगों को पता है कि नाटक में कुछ कैरेक्टर्स होते हैं। हम लोग उस नाटक के कैरेक्टर्स को प्ले करते हैं। स्कूल में हम लोगों ने कुछ मतलब ऐसे नाटक प्ले किए होंगे, है ना, स्टेज पे, इंडिपेंडेंस डे में, रिपब्लिक डे में, है ना, शो में हम लोग करते हैं और उसके जो कैरेक्टर्स हैं उसको हम लोग प्ले करते हैं, वैसा ड्रेसिंग करते हैं, वैसा सजते हैं, है कि नहीं। तो इसमें कैरेक्टर्स है जिनको हम लोगों को पहले जान लेना है। एक Pied Piper, कोई एक Pied Piper कैरेक्टर बना है जो gangly and bizarre youth with a flute. तो गैंगली का मतलब होता है एक ऐसा आदमी जिसका, अ, जो हाथ और पैर है वो काफ़ी लंबे लंबे हैं, ठीक है, और वो आसानी से मूव नहीं कर सकता। बिजायर का मतलब होता है विचित्र, स्ट्रेंज, अनयूजुअल, जो एकदम अटपटा सा दिखता हो, ठीक है, अच्छा मतलब अजीब दिखता हो, अजीब दिखने को ही बिजायर बोलते हैं, जिसके पास एक फ्लूट है, बांसुरी है। The mayor of Hamelin, Hamelin का मेयर है इसमें कोई, इस नाटक में। इस नाटक में चिल्ड्रन ऑफ हैमलिन भी है, हैमलिन के बहुत सारे चिल्ड्रंस का रोल भी किया गया है इसमें। काउंसिल है and townsfolk of Hamelin, townsfolk मतलब हैमलिन शहर में रहने वाले लोग। फिर उसके बाद the rats of Hamelin, Hamelin में बहुत सारे चूहे हैं। एक्चुअली ये जो स्टोरी है वो उन्हीं के ऊपर बेस्ड है, तो इसमें चूहों का रोल भी किसी ने किया है। फिर उसके बाद जूलियस सीजर रैट है, एक ऐसा रैट जो बाकी सारे रैट से अलग निकला, उसका नाम है जूलियस सीजर रैट, उसको कहा गया है इसमें। फिर एक नैरेटर है, नैरेटर जो स्टोरी को नैरेट करते हैं, नैरेट करना मतलब बोलना, ठीक है, एक आदमी इसमें नैरेटर भी है जो स्टोरी को कह रहा है, एक लेम चाइल्ड, इसमें एक लंगड़ा बच्चा भी है जो अच्छे से चल नहीं पाता है, हैंडीकैप की तरह। तो सबसे पहले एक्ट वन स्टार्ट होता है जिसमें सीन वन में लाइट्स, स्पॉटलाइट जो होता है वो दिया जाता है स्टेज के ऊपर में, कॉर्नर में, और नैरेटर जो है वो एक किसान की तरह, peasant, the narrator dressed as a peasant, peasant मतलब किसान, steps into the spotlight and begins narrating Hamelin's rat problem from 500 years ago. तो यहाँ पे नैरेटर जो है एक किसान की तरह ड्रेसअप करके आते हैं। स्पॉटलाइट जो एक आप लोग देखे नहीं होंगे सिनेमा हॉल में या कहीं ड्रामा में, इस तरह से एक लाइट आता है वाइट कलर का, ठीक है, जो आदमी कुछ बोलने वाला है स्टेज पे उसके ऊपर एक लाइट पड़ता है, सिनेमा में भी आपने देखा होगा। तो वैसा लाइट में नैरेटर आते हैं और स्टार्ट करते हैं कहानी को। और कहानी जो है हैमलिन शहर में रैट का समस्या, मतलब चूहों का बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो गया था हैमलिन शहर के अंदर करीब 500 साल पहले। अभी की बात नहीं है ये, ये स्टोरी है 500 साल पहले पुराने, पुराने स्टोरी, जहाँ पे हैमलिन में बहुत सारा रैट्स हो गया था पूरे शहर में, और पूरा शहर जो है त्राही त्राही कर रहा था, शहर पूरा मतलब परेशान हो गया था शहर के लोग। अब नैरेटर कहते हैं, the town of Hamelin is a beautiful place, the river Weser touches the town in the south, it is filled with beautiful spots and the townsfolk are always happy. बहुत ही सुंदर शहर है हैमलिन, और रिवर वेसर जो है हैमलिन शहर को दक्षिण की तरफ, साउथ की तरफ टच करता है। और ये जो हैमलिन शहर है वो काफ़ी ब्यूटीफुल जगहों से भरे हुए हैं, और यहाँ के लोग, टाउन्स फोक मतलब लोग, यहाँ के लोग काफ़ी खुश हैं आज। But Hamelin wasn't always a nice place, लेकिन हैमलिन हमेशा से इतना अच्छा जगह नहीं था। Almost five year, five hundred years ago the town was plagued with rats. करीब 500 साल पहले ये शहर जो है ये चूहों से काफ़ी परेशान था, ठीक है। अब स्पॉटलाइट जो है वो लाइट जो स्टेज पे गिरता है, the spotlight on the narrator dims down as the narrator delivers the next set of lines. अब जो वो लाइट है वो डीम होता है, मतलब थोड़ा सा लाइट कम हो जाता है नैरेटर के ऊपर। Meanwhile at the same time we see the lights at the centre stage coming to life. Standing in the center of the stage are 4 to 5 children dressed as rats. They are shoving each other and being rowdy. और लाइट जो है स्टेज पे पड़ता है उन 4-5 बच्चों के ऊपर, जो 4-5 बच्चे चूहों का ड्रेस पहन करके रेडी हैं और आपस में धकेला धकेली कर रहे हैं, पुशिंग, आपस में एक दूसरे को पुश कर रहे हैं, शोविंग एंड बीइंग राउडी, और काफ़ी आवाज़ कर रहे हैं वो लोग। मतलब कुछ बच्चों ने इस नाटक में पार्ट लिया है, चूहों बन, चूहे बनने का रोल उनको मिला है। तो कुछ बच्चे यहाँ पे चूहे बन करके, चूहों का ड्रेस पहन करके खड़े हैं, उनके ऊपर स्पॉट लाइट, उनके ऊपर लाइट पड़ा, ठीक है, स्टेज के ऊपर। अब नैरेटर कहते हैं rats, all the lights have come on, on stage we see children dressed at as the townsfolk. और लाइट फिर से पड़ता है स्टेज पे, और लाइट में दिखता है कि बहुत सारे बच्चे जो हैं वो उस शहर के निवासी बन करके खड़े हैं, उस शहर के लोग बन करके खड़े हैं, ठीक है, शहर के लोग। और उनमें से a man walks his dog, a cook with a ladle who is checking on his soup. मतलब एक आदमी कुत्ते को घुमा रहा है वहाँ पे, मतलब बच्चे लोग ही रोल कर रहे हैं, बच्चा लोग ही कोई आदमी का रोल कर रहा है जो कुत्ते को घुमा रहा है, स्टेज पे रोल किया जा रहा है। एक कुक जो खाना बनाने वाला है, वो खाना बनाने वाला जो चीज़ रहता है, सामान रहता है, स्पून, सर्विंग स्पून, लैडल मतलब सर्विंग स्पून जिससे खाना परोसते हैं, वो उस, उसमें वो सूप को चेक कर रहा है। And also a group of women talking, और कुछ ग्रुप ऑफ वोमेन है, औरतें हैं जो बातें कर रही है। We also see a vat with cheese and a couple of barrels as props on the stage. और लार्ज कंटेनर है वहाँ पे जिसमें चीज़ है, और कपल ऑफ बैरल्स मतलब गैलन की तरह वहाँ पे कंटेनर्स हैं जो स्टेज पे दिख रहे हैं प्ले के दौरान में, प्ले को करने के लिए ये सब यूज़ किया जा रहा है। तो आपको समझ में आ रहा होगा यहाँ पे कि सारे लोग रोल कर रहे हैं, कुछ लोग चूहों का रोल कर रहा है, कुछ लोग वहाँ वो हैमलिन शहर के आदमी निवासी बन गए हैं, कुछ, अ, कुक बने हुए हैं, कुछ, अ, कोई आदमी बना हुआ जो कुत्ते को घुमा रहा है, ठीक है, कुछ वुमेन है वहाँ पे जो आपस में बातें कर रहे हैं। तो इस तरह से स्टेज में ये सीन चल रहा है। In this scene the rats go around terrorising the townsfolk. और इसी दौरान कुछ रैट्स जो है, चूहे जो है, वो शहर के लोगों के चारों तरफ जाते हैं और उन लोगों को डराते हैं। They are fighting the dogs, kicking the cat and licking the cook spoon. The townsfolk are screaming in terror. They are fighting the dogs. चूहे इतने वहाँ पे बलवान थे, इतने वो लोगों के ग्रुप में पावर था, सारे चूहे ग्रुप में आकर के कुत्तों को भी परेशान करता था, कुत्तों से झगड़ा कर रहा था और बिल्लियों को किक कर रहा था, बिल्लियों को मार रहा था, और कुक का जो चम्मच था उसको भी वो लोग चाट रहा था, licking. The townsfolk are screaming in terror. और शहर के जो लोग थे, टाउन्स फोक मतलब लोग, शहर के लोग, वो लोग पूरा डर से चीख रहे थे, इतने सारे चूहे आ गए थे। फिर नैरेटर कह रहे हैं, कहानी कहने वाला, They fought the dogs and killed the cats. कुत्तों के साथ वो चूहे लड़ने लगे और बिल्लियों को मार डाला। इतना शक्तिशाली था चूहा वहां का। They ate the cheese out of the vats and licked the soup from the cook's own ladles. They made nest inside women's Sundays hat. और वो लोग चूहे इतने बदमाश थे कि वो लोग कुत्तों को मार रहे थे, कुत्तों से झगड़ा कर रहे थे और बिल्लियों को मार डाला। सारे चीज़ जो थे कंटेनर में रखे हुए उसको खा गए और कुक का जो स्पून था उसको चाटने लगे, उसे सूप को, सूप को चाट रहे थे। और जितने भी वुमेन के जो सन हैट्स थे, जो टोपी होता है, हैट जो पहनने के लिए होता है, उसके अंदर वो लोग घोंसला बना रहे थे चूहे। तो पहला वुमेन कहती है, इजंट द वेदर लवली? क्या है वेदर बहुत लवली है ना? तो रैट वहां से पॉप करके निकलता है, एक चूहा निकलता है, स्क्वीक क्विक करके आवाज करता है। फिर दूसरा वुमेन बोलती है, I love your new hat, मैं तुम्हारे नया हैट को बहुत पसंद करती हूँ। तो कैट तुरंत वहां पे हैट को काटने लगता है, ई करके काट रहा है। तो ये सीन में दिखाया गया है। अब एक्ट वन का सीन टू, सीन वन हुआ, एक्ट वन का सीन वन अभी हुआ, जहाँ पे हम लोग देखे <clears throat> कि सारे बच्चे और सारे जो कैरेक्टर्स हैं वो स्टेज पे तैयार हैं और ऐसा चूहा जितना भी है वो कुत्तों को मार रहे हैं और बिल्लियों को मार डाला और स्पून को चाट रहे हैं, मतलब और लोगों को परेशान कर दिए, लोग चिल्ला रहे हैं हैमलिन शहर के। तो सीन वन में इतना हुआ। अभी सीन टू स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे, जहाँ पे क्या है, we see the mayor and council, council member seated around a table. शहर के जो मेयर हैं और काउंसिल मेंबर है वो एक टेबल के चारों ओर बैठे हैं। They are alarmed by the sight of the townsfolk bursting into their room. और वो लोग यहाँ पे इसलिए बैठे हैं क्योंकि शहर के लोग काफ़ी परेशान हैं। They, the townsfolk are standing around the table, they look agitated and are yelling in protest. और शहर के जो लोग हैं उस टेबल के चारों ओर खड़े हैं गुस्से में और प्रोटेस्ट कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं मतलब। और पहला आदमी कहता है, waving his fist in anger, मुट्ठी को हवा में गुस्से में लहराते हुए कहता है, it's clear that our mayor is fool. ये तो क्लियर है कि हमारा मेयर जो है वो बेवकूफ़ है। दूसरा वुमन रोलिंग हर आईज, अपने आंखों को घुमाते हुए कहती है, our corporation is no better, हमारा कॉरपोरेशन भी अच्छा नहीं है। दूसरा आदमी कहता है, grinding his teeth in anger, गुस्से से अपना दांत को पीसते हुए कटकटाते हुए कह रहा है, if the mayor and the corporation don't get rid of this cats, rid of this rats, we are going to rid, get rid of them instead. अगर ये मेयर और कॉरपोरेशन हमें ये चूहों से छुटकारा नहीं दिला सकते तो हम लोग खुद इसके लिए आगे बढ़ेंगे।
मतलब सारे लोग जो हैं चूहों से काफ़ी परेशान थे। और क्राउड, पूरा भीड़ जो है आपस में मिल करके चिल्ला रहे थे, चैंटिंग, पूरा भीड़ जो है, लोगों का भीड़ चिल्ला रहे थे, get rid of cats, get rid, sorry, get get rid of the rats, get rid of the rats, get rid of the rats. मतलब चूहों से छुटकारा दिलाओ, चूहों से छुटकारा दिलाओ, चूहों से छुटकारा दिलाओ। सारे भीड़ लोग, भीड़ में लोग चिल्ला रहे थे। अभी एक्ट वन ही चल रहा है, एक्ट वन का सीन थ्री आ गया, ठीक है। सीन थ्री में अब क्या हो रहा है, पहला सीन में हम लोग देखें सारे लोग स्टेज पे हैं, दिखाया गया चूहा उत्पात मचा रहा। दूसरा सीन में दिखाया कि कॉरपोरेशन और मेयर जो है वो अब मीटिंग करने के लिए बैठे हैं, क्योंकि शहर के लोग बोल रहे हैं कि चूहों से छुटकारा दिलाओ, ठीक है। शहर के लोग काफ़ी गुस्से में हैं। अब सीन थ्री स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे। This is the continuation of the previous scene. We see the corporation mayor still seated around the table, racking their brains for a solution. The angry mob around them has dispersed. और पिछला ही सीन जो था, सीन टू, जहाँ पे मेयर और कॉरपोरेशन सारे बैठे हुए हैं लोग टेबल पे डिसीजन निकाल रहे हैं, डिसीजन लेने के लिए कि चूहों के साथ क्या किया जाए, चूहों से कैसे छुटकारा पाया जाए और इस शहर को चूहों से कैसे बचाया जाए। तो अभी भी सीन थ्री में भी वो लोग टेबल पे बैठे हैं और गुस्सा, गुस्से से भरे जो लोग थे, मॉब, एंग्री मॉब मतलब जो लोग गुस्सैल लोग थे, वो लोग अब जा चुके थे, हैज डिस्पर्स्ड। अब क्या हो रहा है, मेयर कह रहे हैं कि we have tried everything, these rats are giving me a headache, if only there was a way to get rid of them all at a once. अभी मेयर कह रहा है कि हम लोग सब कुछ करके थक गए हैं, लेकिन इस चूहों से छुटकारा मिल नहीं रहा और ये एक हेडेक बन गया है, सर, सिर का दर्द बन गया है। कैसे इस चूहों से छुटकारा मिल पाएगा, कोई बताए तो। नॉक नॉक नॉक, उसी समय किसी ने खटखटाया दरवाज़ा को। मेयर एक्साइटेड हुआ। God bless us all, भगवान हम सब की रक्षा करे, हम सबको आशीर्वाद दे। Who do you suppose is outside the door, क्या लगता है दरवाजे पे कौन है, किसने नॉक किया। कॉरपोरेशन का एक मेंबर जो है वो बोला धीरे से, come in, enter the Pied Piper, enter the Pied Piper, a gangly man dressed like a jester. एक Pied Piper, एक बांसुरी वाला जो है वो इंटर करता है वहाँ पे। ये स्टेज पे शो ये सब चल रहा है, ठीक है, और शो में ही दिखाया जा रहा है, नाटक में ही दिखाया जा रहा है ये सब। एक गैंगली मैन, एक पतला हाथ पैर वाला आदमी जो है जोकर की तरह ड्रेस पहन करके अंदर आता है। Pied Piper कहता है, <clears throat> please your honours allow me to be assistance, I have a magic flute and with it I can lead any creature under the sun. मुझे एक मौका दीजिए साहब, मैं अपने जादुई बांसुरी से, मैजिक फ्लूट, जादुई बांसुरी से सारे जीव जंतु को बाहर निकाल सकता हूँ, ठीक है। Pied Piper आकर के वहाँ पे, अ, मेयर के सामने, कॉरपोरेशन के सामने बोल रहा है। Pied Piper प्राउडली स्ट्राइकिंग अ पोज, एकदम प्राउड होकर के गर्व से सीना चौड़ा करके बोल रहा है, last June I freed a town from swarms of flying insects. Just a week ago I eased Asia from their monstrous bats. पिछले ही जून के महीने में मैंने एक शहर को उड़ता हुआ इंसेक्ट से मुक्त कराया, उन उड़ता हुआ इंसेक्ट से छुटकारा दिलाया, और एक सप्ताह पहले ही एशिया को मैंने मॉन्स्ट्रस बैट से छुटकारा दिलाया। मतलब मॉन्स्ट्रस मतलब बहुत बड़े-बड़े जो चमगादड़ होते हैं, बैट्स, चमगादड़ जो रात को उड़ते हैं ब्लैक कलर का, वो। I can, I can rid it of all its rats. All I ask in return is a payment of a thousand guilders. मैं सारे चूहों से आप सबको छुटकारा दिला सकता हूँ, इस शहर को बचा सकता हूँ, बस मुझे इसके बदले में एक पेमेंट चाहिए जो कि थाउजेंड गिल्डर्स हो। मतलब जैसे हमारे यहाँ पे रुपया है करेंसी, वैसे उस देश में गिल्डर्स, गिल्डर्स जो है वहाँ का करेंसी है, ठीक है। मतलब जैसे हमारे यहाँ पे एक हज़ार रुपया, वहाँ पे एक हज़ार गिल्डर्स। तो एक हज़ार गिल्डर्स Pied Piper ने डिमांड किया कि एक हज़ार गिल्डर्स मुझे दे दो, मैं सारे चूहों को बाहर निकाल के शहर को मुक्त कर दूंगा। मेयर जो है वो अचंभा होते हैं और कहते हैं कि one thousand guilders, we will pay you fifty thousand. बस एक हज़ार गिल्डर्स, हम तुम्हें पचास हज़ार गिल्डर देंगे। मतलब जितना वो मांगा उससे भी ज़्यादा। अब एक्ट टू यहाँ से शुरू होता है। एक्ट वन खत्म हो गया, एक्ट टू का सीन वन अब यहाँ से स्टार्ट होता है। The Pied Piper now on the street dances and plays his magical tune, the narrator is back on the stage. और Pied Piper जो है, अ, शहर के जो रोड है, स्ट्रीट है, वहाँ पे डांस कर रहा है और अपना मैजिकल ट्यून बजा रहा है अपने बांसुरी से। नरेटर यहाँ पे फिर एंटर करता है और बोलता है, into the street the Pied Piper stepped with each shrill note his pipe uttered, it was as if a loud army followed and muttered. और Pied Piper जो है जैसे ही शहर के स्ट्रीट में उतरता है और एक श्रिल नोट मतलब एक तेज धुन बजाता है अपने पाइप से, अपने बांसुरी से, वैसे <clears throat> जैसे आर्मी में बजाया जाता है और लोग और सबको उसको फॉलो करते हैं। The Pied Piper plays his pipe, he dances, hops and skips. Behind him we see an army of children dressed as rats. और Pied Piper ऐसे बजाते हुए, डांस करते हुए, उछलते हुए आगे जाता है और ठीक उसके पीछे आर्मी ऑफ चिल्ड्रेन, सारे बच्चों का जो झुंड था जो कि चूहे बने हुए थे, वो उसके पीछे जाने लगे।
और आपको स्टोरी, जो मेन स्टोरी है, मेन स्टोरी में ऐसा ही हुआ था कि बांसुरी वाला जब बांसुरी बजाता था तो सारे चूहे जो है बांसुरी वाला के पीछे चलते चलते जा रहे थे। तो यहाँ पे तो ये एक नाटक प्ले किया जा रहा है ना, तो नाटक में जो लोग चूहे बने हैं, जो बच्चे, वो सारे बच्चे चूहे बन करके उस Pied Piper के धुन को सुनते हुए उसके पीछे पीछे चलने लगे और नाच नाच करके स्किप करते हुए जाने लगे। They dance and skip and follow him. We see rats of different sizes and heights, each performing a small solo move as they are called by the narrator. और डिफरेंट टाइप के साइज़ के छोटे बड़े चूहे हैं और उसको सब, अ, Pied Piper को फॉलो करते हुए जाने लगे। नैरेटर कहता है, the muttering grew to a grumbling and the grumbling grew to a rumbling. From the houses the rats came tumbling. सारे घरों से उछलते कूदते सारे रैट्स जो है वो बाहर आ गए उसका Pied Piper का जो बांसुरी का धुन था वो सुनते हुए। Great rats, small rats, lean rats, brawny rats, old rats, young rats, fathers, mothers and uncle rats. सारे तरह के रैट्स, छोटे बड़े, पतले दुबले, मोटे, बूढ़े, जवान, फादर, मदर, अंकल, जितने भी रैट्स हैं सारे रैट्स बिल से बाहर निकल गए और Pied Piper के धुन को फॉलो करते हुए उसके पीछे पीछे नाचते गाचते उछलते उछलते जाने लगे। More rats join and follow the Pied Piper, they are being led to a river. और उछलते कूद कूदते Pied Piper उन लोगों को एक नदी के तरफ ले गया। The rats dance into the river, stick their tongues out and drown. और सारे रैट्स जो है डांस करते करते उस रिवर में घुस जाते हैं और उस रिवर में घुस करके ड्राउन, बह जाते हैं। ठीक है, मतलब इतने नाचने में उन लोगों को मन, मंत्रमुग्ध कर दिया था, नशे में आ गया था कि वो लोग नदी में घुस गए। नैरेटर अब कहता है, from street to street they joined, step by step they followed dancing until they dance into the river, plunged and perished. वो लोग सारे स्ट्रीट स्ट्रीट में डांस करते हुए, फॉलो करते हुए Pied Piper को वो लोग रिवर तक पहुंचे और रिवर में जाकर के डूब के मर गए सारे चूहे। There was but one rat who survived that day. और उस दिन एक चूहा जो है वो बच जाता है, जो <clears throat> जो छोटा था, शॉर्ट था, as Julius Caesar, Julius Caesar की तरह वो छोटा था और वो तैर करके बाहर निकल जाता है इस कहानी को बताने के लिए, क्योंकि वो चूहा अगर नहीं बचता तो ये कहानी किसी को पता नहीं चलता। तो वो चूहा वहाँ पे बच गया था और बच करके वापस आया और वापस आके ये कहानी बताया कि ये Pied Piper ने धुन बजाते हुए सबको मंत्रमुग्ध करते हुए ले गए सब और नदी में ले जाके घुसा दिए।
Light falls on the anxious rat who is the whole survivor. अब इस, इस रैट पर, इस रैट के ऊपर, जूलियस सीजर रैट के ऊपर लाइट पड़ा। कहाँ पे? स्टेज की में, स्टेज में वहाँ पे रोल प्ले हो रहा ना, तो स्टेज में अब जूलियस सीजर रैट जो था, ये छोटा रैट जो बच के आया था, उसके ऊपर लाइट पड़ा। अब ये क्या कह रहा है, ये जूलियस सीजर रैट जो है कांपते हुए कह रहा है, कपकपाते हुए, trembling, when I heard a shrill note from a pipe I dropped the apple set I set eyes I set my eyes on. जैसे ही मैंने बांसुरी की आवाज़ सुनी, मैंने अपने, मैं जो एप्पल को देख रहा था, मेरे पास जो एप्पल था उसको छोड़ करके मैं भागा। I move from the pickle tubs, मैं अचार के टब से बाहर निकला। I left ajar a cupboard, और अलमारी का दरवाज़ा ऐसे ही खुला छोड़ा। And followed the sweet sound of the pipe, और बांसुरी का जो मीठा धुन था उसको सुनते हुए बाहर निकल गया। It said, और ये जो धुन था बांसुरी का, Pied Piper का जो ये बांसुरी का धुन था, वो क्या कह रहा था? वो कह रहा था, ओ रैट्स रिजॉयस, मतलब चूहों मज़े करो, इंजॉय करो। द वर्ल्ड इज योर्स, ये दुनिया तुम्हारी है। So munch on, crunch on, take your breakfast, supper, dinner and lunch on. और चबाओ, कुतरो, खाओ, ब्रेकफास्ट, डिनर करो, शाम का ब-, शाम का नाश्ता, रात का भोजन और लंच, सब कुछ करते जाओ और मज़े करो, ये दुनिया तुम्हारा है। ये कौन कह रहा है? ये, ये कहानी सुना रहा है जूलियस सीजर कि ऐसा गीत गाया वो, ऐसा धुन बजाया Pied Piper ने, और उस धुन में ऐसा बोला जा रहा था कि अरे चूहों चलो मज़े करो, खाओ पियो एंजॉय करो, डिनर करो, लंच करो, ये दुनिया तुम्हारी है। ऐसा करके वो धुन बजा रहा था और हम लोगों को ललचा के घर से बाहर निकाल दिया और ले जा करके रिवर में कुदा दिया। The next thing I knew I was drowning in the river. और दूसरा चीज़ जो मुझे याद है, मुझे पता है कि हम लोग जो है वो नदी में बहने लगे, मतलब ललचा करके सारे रैट्स को ले गया, ठीक है, ऐसा बोल बोल करके, और ले जा करके नदी में घुसा दिया। अब एक्ट टू का सीन टू स्टार्ट होता है यहाँ पे। The people of Hamelin rejoice and dance in the street. और लोग जो थे हैमलिन के, वो लोग बहुत खुशियाँ मना रहे थे, नाच रहे थे स्ट्रीट में, क्योंकि सारा चूहा जो है वो शहर से जा चुका था। The mayor gives instruction to the people and he ignores the Pied Piper. और मेयर जो है, शहर का मेयर, वो लोगों से इंस्ट-, लोगों को इंस्ट्रक्शन देता है और Pied Piper को इग्नोर कर देता है। Pied Piper का कोई बात नहीं करता, Pied Piper को भूल जाता है, मतलब बांसुरी वाला को वो भूल जाता है। तो नैरेटर यहाँ पे कहता है स्टेज में, the people of Hamelin cried and rejoiced, they rang bells, they danced, they sang at the top of their voice. सारे हैमलिन के लोग जो हैं चिल्ला चिल्ला करके खुशियाँ मना रहे थे, घंटियाँ बजा रहे थे, नाच रहे थे, गाना गा रहे थे खुल करके। और मेयर यहाँ पे कहते हैं, go and get long poles, poke out the nest, block up the holes, consult the carpenters and builders and leave not a trace of the rats. Mayor कह रहा है कि जाओ जाके लंबे पोल्स लेकर के आओ और जितने भी रैट्स के चू रैट्स के जितने भी जो घोंसले हैं वो सबको निकालो, वो सबको ख़त्म करो और जितने भी होल्स हैं उन सबको बंद कर दो। कारपेंटर को बुलाओ, बिल्डर को बुलाओ, जो भी करो, लेकिन रैट्स का कोई भी निशान अब रहने मत दो, सब साफ सफाया कर दो। ट्रेस ऑफ द रैट्स मतलब कोई भी निशान भी मत छोड़ो, अब सब क्लीन करो एकदम। Pied Piper आता है और कहता है, first can I have can I can I have have my thousand guilders please. वो कहता है कि क्या मुझे मेरा हज़ार गिल्डर जो है वो मिल पाएगा, अब काम तो हो गया। मेजर उसको देखता है, कहता है कि अ थाउजेंड गिल्डर्स, कैसा थाउजेंड गिल्डर्स? मेयर हंसते हुए कहता है, उसको मजाक उड़ाता है, to pay such a sum to a wandering fellow with a coat of red and yellow. इतना बड़ा सम, इतना बड़ा पैसा मैं दूंगा एक ऐसा आदमी को जो सिर्फ लाल कोट और येलो कोट पहन करके घूम रहा है। We saw the rats drown, हाँ हम लोग देखें रैट्स जो है वो नदी में घुस गया, बह गया। आवर बिजनेस इज डाउन, और हमारा बिजनेस अभी डाउन है। There is no way the dead can come back to life, और हमारा बिजनेस डाउन है और हम लोग अभी पैसा नहीं दे सकते हैं और मरा हुआ चूहा जो है वो वापस भी नहीं आ सकता है। ठीक है, मेयर कहता है फिर, the thousand guilders was a joke, we are all quite broke. Thousand guilder का जो बात था वो ऐसे ही जोक था, हम लोग खुद ही टूटे हुए हैं, हम लोग खुद ही, हम लोगों के पास पैसा नहीं है, हम लोग कहाँ से देंगे। Our losses have made us thrifty, so instead of thousand we offer you fifty. तो थाउजेंड हम लोग नहीं दे पाएंगे, हम लोग फिफ्टी दे पाएंगे, लेना है लो नहीं तो जाओ। ऐसा करके वो बदमाशी किया मेयर, किसके साथ? पाइड पाइपर्स के साथ। तो Pied Piper गुस्सा हो गया, बांसुरी वाला। वो बोला कि everyone is grateful, pay me what's mine, I will not discount a single piece of silver. Single piece of silver कहने का मतलब है कि मनी, आप मुझे मेरा पैसा जितना बनता है उतना दे दो, मैं एक भी रुपया डिस्काउंट नहीं करने वाला हूँ। If you don't give me what's mine I will be forced to play a different tune. अगर आप मुझे मेरा पैसा नहीं देते हो तो मैं मजबूर हो जाऊंगा दूसरा धुन बजाने के लिए, और उसके जिम्मेदार आप होंगे, मुझे नहीं पता फिर क्या होगा। अब मेयर हंसते हुए कहता है, यू थ्रिटन अस फेलो, तुम मुझे डरा रहे हो, ए तुम मुझे डरा रहे हो क्या? वेल do your worst, जो करना है कर लो तुम। Blow your pipe till you burst, अरे बजाते रहो अपना बांसुरी जब तक तुम फट नहीं जाते हो, बजाओ जितना बजाना, जो करना है करो। मतलब वो पैसा देने के लिए तैयार नहीं हुआ। मेयर जो है कह दिया कि पैसा नहीं है, पचास देंगे, लेना है लो। अब Pied Piper गुस्सा हो गया, वो बोला हम दूसरा धुन बजाएंगे। अब सोचो दूसरा धुन बजाएगा तो क्या होगा। तो वही हम लोग देखेंगे सीन थ्री में, एक्ट टू का scene three. Light falls on the narrator, narrator के ऊपर फिर से लाइट गिरता है स्टेज में। नरेटर कहता है, once again the Pied Piper stepped into the street, laying his long pipe and touching his teeth. He blew three notes, he danced and he skipped. और फिर से वो Pied Piper स्ट्रीट पे आ गया बजाते हुए धुन को। <clears throat> एक नया धुन बजा रहा था।
ठीक है। The children now out of their rat costume, और सारे बच्चे जो हैं वो इस समय <clears throat> रैट के कॉस्ट्यूम जो पहने हुए थे वो लोग रैट के कॉस्ट्यूम से बाहर आ गए थे। Are seen rustling, hopping, dancing and skipping behind the Pied Piper. और सारे बच्चे अब क्या है, वो जो Pied Piper धुन बजा रहा था उसका धुन सुन करके सारे बच्चे जो है उसके पीछे उछलते कूदते हुए जाने लगे। अब नैरेटर कह रहा है, the Pied Piper played such a sweet soft note note that forced the children out of their homes and kindergarten. और ऐसा धुन बजाया कि सारे बच्चे उस धुन को सुन करके मनमोहित हो करके उस Pied Piper, उस बांसुरी वाले के धुन के पीछे वो लोग भी चलने लगे, जिस तरह से चूहे चलने लगे थे पहले। Boys and girls run out smiling, flashing their smiles, skipping and laughing. सारे लड़के लड़कियाँ निकल गए घर से और उसके पीछे चलने लगे। Like fowls on a farm when grain is scattered came the little boys and girls with rosy cheeks and curls. जिस तरह से खेतों में जब ग्रेन्स, जब अनाज गिरा हुआ रहता है तो कैसे सारे चिड़िया आ जाते हैं अट्रैक्ट होकर के, उसी तरह से सारे बच्चे हैमलिन शहर के घर से निकल गए और उस Pied Piper के धुन के पीछे पीछे सुन करके वो लोग चलने लगे, उछलते कूदते हुए, डांस करते हुए, ठीक उसी तरह से जिस तरह से पहले चूहे उसके पीछे डांस करते हुए गए थे रिवर की तरफ। ये देखो अब सारे बच्चे डांस करते हुए इसके पीछे पीछे जा रहे हैं। अब जो है सीन, ये मज़ेदार सीन है, सीन वन एक्ट थ्री का। <clears throat> The mayor and the council stand still. और मेयर और काउंसिल के जो लोग थे वो खड़े हो गए और देख रहे थे कि उनके बच्चे जो है Pied Piper के पीछे पीछे जा रहे थे। नैरेटर कह रहे हैं, the mayor fell dumb and so did the council. Dumb मतलब गूँगा। मेयर और काउंसिल जो था वो गूँगे की तरह खड़ा होकर के बस देख रहे थे और अपने सीट पे वो लोग ऐसा लग रहा था कि फ्रोजन हो गए हैं, मतलब फ्रीज हो गए हैं, हिल भी नहीं पा रहे हैं वो लोग एक, और वो लोग कुछ बोल भी नहीं पा रहे, नहीं चीख पा रहे हैं अपने बच्चों को बचाने के लिए। All they could do was follow them with their eyes. सिर्फ वो लोग अपने आँखों से देख रहे थे कि सारे बच्चे हमारे जो है Pied Piper के पीछे पीछे जा रहे हैं और हम लोग कुछ कर भी नहीं पा रहे हैं। They are turning to the river. Mayor देखता है कि मेयर कहता है कि वो लोग तो अब रिवर की तरफ जा रहे हैं। कॉरपोरेशन मेंबर कहता है what will happen to our sons and daughter, हमारा बच्चों का, हमारे बड़े बेटे बेटियों का क्या होगा अब। नैरेटर कहता है the Pied Piper turned, leading the children to the Koppelberg hill. At once the townsfolk were relieved. और नैरेटर यहाँ पे कहता है, अभी ये लोग बातें कर रहे थे, मेयर और कॉरपोरेशन मेंबर बातें कर रहे थे कि वो लोग रिवर की तरफ जा रहे हैं और हमारे बच्चों का क्या होगा अब। तो नैरेटर अभी कहता है कि Pied Piper वहाँ पे टर्न हो जाता है, घूम जाता है और कॉपलबर्ग हिल है, एक बड़ा हिल है कॉपलबर्ग का, उसके तरफ टर्न हो जाते हैं सारे बच्चों को लेकर के। तो शहर के जो लोग हैं, टाउन्स फोक, शहर के जो लोग हैं वो काफ़ी रिलीफ महसूस करते हैं, सांस लेते हैं, आहा चलो बच्चे, हमारे बच्चे कम से कम रिवर में तो नहीं वो लेकर के जा रहा है। लेकिन इन लोगों को नहीं पता था कि कॉपलबर्ग हिल में क्या होने वाला है। टाउन्स फोक कहते हैं, he can't cross that mighty hill, his pipe will drop, the children will stop. अब सारे भीड़ के लोग कह रहे हैं जोर जोर से देखते हुए कि ये जो इतना बड़ा पहाड़ है इसको तो ये Pied Piper क्रॉस नहीं कर सकता है, उसका जो पाइप है अब गिर जाएगा और सारे बच्चे जो है अब रुक जाएंगे वहाँ पे। तो नैरेटर कहता है, but when they reach the mountain side a wondrous portal open wide. अब जैसे ही माउंटेन के पास वो लोग पहुंचते हैं तो एक अजीब सा जगह, एक अजीब सा ब्यूटीफुल और इम्प्रेसिव जगह खुल जाता है, वंडरस पोर्टल। मतलब ऐसा लगा जैसे, अ, उस पहाड़, पहाड़ में एक दरवाज़ा खुल गया और उसके अंदर वो Pied Piper चला गया धीरे से, और सारे बच्चे उसको फॉलो करते हुए उसके अंदर चले गए। All except a lame child entered. सारे बच्चे उस पहाड़ के अंदर चले गए। ठीक है, बहुत अच्छा सीन था वहाँ पे, बहुत ब्यूटीफुल सीन था। उस पहाड़ में एक दरवाज़ा खुला, सारे अंदर घुस गए। ऐसा लगा जैसे कोई गुफा है और दरवाज़ा के उधर गुफा के अंदर एक अलग ही दुनिया था जो बहुत ही खूबसूरत था। और लेम चाइल्ड जो है, एक लंगड़ा बच्चा जो है, जो धीरे चल रहा था, वो बाहर छूट गया, वो अंदर नहीं जा पाया। अब लेम चाइल्ड जो है ये सारा कहानी सुनाएगा ठीक उसी तरह से जैसे जूलियस सीजर रैट जो छूट गया था, पीछे बच गया था, उसने आकर के कहानी सुनाया था। ठीक है, तो ठीक वही कहानी उसी तरह से ये रिपीट हो रहा है। तो वो लंगड़ा बच्चा लेम चाइल्ड जो है वो कह रहा है धीरे धीरे, it's dull in our town, all my friends are gone. अरे अब मुझे बहुत बोरिंग लग रहा है अपने टाउन में, सारे मेरे दोस्त चले गए। Saw the sights that they saw, the joyous land where waters gushed and fruit trees grew. वो बहुत ही सुंदर दृश्य है अंदर, जहाँ पे फलों के जो ट्री है बहुत अच्छे से वहाँ पे दिख रहे हैं। Everything was strange and new. अंदर में बहुत सब कुछ एक अलग ही प्रकार का है और एकदम नया है। The sparrows were brighter than peacocks. और वहाँ गौरैया जो पक्षी होता है स्पैरो, वो पीकॉक से भी ज़्यादा सुंदर दिख रहा है। Their dogs outran our deer. और वहाँ का जो कुत्ते हैं वो हमारे डियर से भी, हमारे हिरन से भी अच्छे हैं। Their honey bees had lost their sting. और वहाँ के जो मधुमक्खी हैं उनके पास वो स्टिंग नहीं है काटने वाला, मतलब बहुत अच्छे हैं वहाँ पे। हमारे मधुमक्खी तो हमें काट लेते हैं। And their horses were born with eagles wings. और वहाँ पे जो घोड़े हैं, घोड़ों के पास पंख है, उड़ने वाला ईगल का जैसे बाज का जैसे पंख होता है वैसे पंख है घोड़ों के पास, घोड़े उड़ते हैं उसमें, उस दुनिया में।
ये दुनिया कहाँ है? ये दुनिया उस हिल के अंदर है, ठीक है, जहाँ पे पाइप पाइपर सारे बच्चों को लेकर के घुस गया। I was left outside alone, I couldn't enter the promised land, I had to go back home. मैं उस जगह में घुस नहीं पाया, उस लैंड में पहुंच नहीं पाया और मुझे अब वापस घर जाना पड़ेगा। ये कौन कह रहा है? ये लेम चाइल्ड कह रहा है, लंगड़ा बच्चा। अब नैरेटर कहता है, Hamelin having suffered a great tragedy, having lost all its children, tried to pay the Pied Piper, but he was nowhere to be found. अब हैमलिन जो है अब फिर से दुख में डूब गया, क्योंकि ये अपने सारे बच्चों को खो दिया। सारे बच्चे उस पहाड़ के अंदर चला गया, पाइड पाइपर उनको लेकर के अंदर गायब हो गया। अब पाइड पाइपर को ये लोग पैसा देने के लिए, उसका पैसा देने के लिए ढूंढने लगे, लेकिन पाइड पाइपर अब मिला नहीं। So before I go let me leave you with words of wisdom. तो इससे पहले मैं जाऊं, नैरेटर कह रहा है स्टेज से कि इससे पहले मैं अब जाऊं और विदा लूं आप लोगों से, मैं कहना चाहूँगा एक बहुत बुद्धिमानी वाला बात और एक बहुत अच्छा बात, एक नॉलेजेबल बात मैं आपको कहना चाहता हूँ, विजडम देना चाहता हूँ। If we have given them our word, अगर हम लोग किसी को अपना वचन देते हैं, अगर हम किसी से कुछ वादा करते हैं, we must keep our promise, हम लोगों को अपने वादे को पूरा करना चाहिए। जैसे मेयर और जो कॉरपोरेशन के लोग थे वो लोग पाइड पाइपर से वादा किए थे कि मैं तुम्हें हज़ार गिल्डर दूंगा, इवन वो बोल दिए थे कि पचास हज़ार गिल्डर दूंगा, लेकिन हज़ार गिल्डर तो दूर, वो लोग पचास गिल्डर ही देने के लिए रेडी हुए। वो, वो लोग पैसा नहीं दे रहे थे पाइड पाइपर को चूहे भगाने के बाद। तो पाइड पाइपर गुस्सा हो गया, सारे बच्चों को लेके अब ये गायब हो गया पहाड़ के अंदर। अब ये लोग ढूंढ रहे हैं कि हमारे बच्चे चले गए, अब पाइड पाइपर कहाँ है, हम उन लोगों को पैसा देंगे, उसको पैसा देंगे, लेकिन अब पाइड पाइपर मिल नहीं रहा। तो इसीलिए ये कहा जा रहा है कि कभी आप किसी को पैसा देने का या कोई काम का कुछ भी किसी से वादा करो तो उसको पूरा करो, किसी को इस तरह से सताओ नहीं। तो ये कहानी जो है रॉबर्ट ब्राउनिंग का था, ये यहाँ पे एंड होता है। हम लोग फटाफट अभी एमसीक्यू भी देख लेते हैं इसी पार्ट में। The Pied Piper freed the town from rats. What did the mayor refuse to the piper? Pay the promised fee. Which rat managed to survive? Julius Caesar. Where did the Pied Piper lead the children to? बच्चों को कहाँ पे ले गया था पाइड पाइपर? कॉपलबर्ग हिल में। तो इसके बाद हम लोग नया वीडियो देखेंगे जिसमें क्वेश्चन आंसर मैं करवा दूंगा पूरा अच्छे से। तो इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, तभी आपको आगे आने वाले वीडियोस भी मिलेंगे। कोई क्वेरी होगा तो कमेंट जरूर कीजिए। Thank you and have a nice day.